राजस्तान के गुलाबी शहर जैपूर में बड़ी चोपड़ पर इस्तित हवा महल राजपूतों की साही विरासत वास्तुकला और संस्कृती के अधुबूत मिश्रण का प्रतीक है हवा महल राजस्तान की सबसे प्राची निमारतों में से एक है बड़ी ही खूबसूरती के साथ बनाया गया हवा महल जैपूर के सबसे प्रसिद परेटक आकर्शनों में से एक है कई ज़रोके और खिड़किया होने के कारण हवा महल को पहले सोब विंड्स भी कहा जाता है भगवान श्रीकृष्णी के मुकुट जेसी इस पांच मंजिला इमारत में 953 ज़रोके हैं यहां से आप जेपूर की सुन्दरता को निहार सकते हैं यहां मदुमक्यों के छटे से मिलते जुलते हैं जो राजबूतों की समरित विरासत का अहसास करवाते हैं लाल गुलाबी बलुआ पत्त्रों से बना हुआ है हवा महल इस हवा महल की खास बात यह है कि किसी भी नीव के बिना यह दुनिया की सबसे उची इमारत है हवा महल का निर्माण महाराजा सवाई प्रताप सिंग ने 1799 में करवाया था उस समय पर्दा प्रताप प्रचलित थी इसलिए रानिया इन जरोकों से नगर की सार्वजनिक जलक देखती थी पंद्रा मिटर उचाए वाले एवं पांच मंजिला हवा महल के वास्तुकार लालचंद उस्ताद थे इसका निर्माण कुछ इस तरीके से किया गया है कि गर्मियों में ताजी एवं ठंडी हवा के जोके महल में प्रवेस करते रहें हवा महल की दिवारों पर बने फूल पत्यों का काम राजबूत सिल्पकला का बेजोड उदारन है इसकी पहली मंजिल पर सरत मंदिर दूसरी मंजिल पर रतन मंदिर तीसरी पर विचित्र छोती पर प्रकास तता पांचवी पर हवा मंदिर है हवा महल में सीडिया नहीं है बलकि उपर की मंजिलों पर पहुँचने के लिए चडान है हवा महल का टिकिट सुल्क 50 रुपीज है हवा महल देखने का हमारा अनुबव बेज शांदार था वास्तों में हवा मेल शांदार इस्तापत्य एवं बेजोड इमारत है हवा में गल करणे हाँ झाल झाल